हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 19 October 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट और एग्जाम ओरिएंटेड न्यूज़ है वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे इंटरपोल यानी इंटरनेशनल पुलिस, या एक तरीके से आ, कह सकते हैं कि उसका एक इम्पोर्टेंट सेशन, उसकी जनरल असेंबली भारत के अंदर हो रही है और 195 कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव आपको इंडिया में देखने को मिलेंगे। इसी दौरान भारत के प्राइम मिनिस्टर ने भी जब इस एजेंसी को की जनरल असेंबली को संबोधित किया तो उन्होंने कई सारे इंपॉर्टेंट डायरेक्शन को टच किया और इम्पोर्टेंट जो है वो डिस्कशन किया। तो उसी के बारे में बात करेंगे कि भारत के प्राइम मिनिस्टर ने इस पूरे सिनेरियो को लेकर क्या ओपिनियन रखा है। तो सबसे पहले बताया गया कि जब आप किसी क्राइम को डिफीट करना चाहते हैं और क्राइम की जो रेंज होती है वो ग्लोबल होती है, तो आपको एफर्ट भी ग्लोबल करने पड़ेंगे। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया कि हमें ग्लोबल कोऑपरेशन बढ़ाने की ज़रूरत है, जैसे terrorism, corruption, drug trafficking, poaching या ऑर्गेनाइज क्राइम, इस तरह के जो थ्रीट्स है। पोचिंग जनरली आप देखेंगे कि एनिमल्स के जो एक तरीके से ऑर्गन होते हैं जिसका इस्तेमाल करते हैं पोचिंग के लिए, और बहुत सारे एनिमल जो वल्नरेबल वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, उनका ज़्यादातर आपको पोचिंग इस तरह के केसेस देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ये बताया कि कोई भी सेफ हेवन नहीं होना चाहिए इस तरह के ऑफेंसेज, इस तरह के क्राइम्स को लेकर। जब हम बात करते हैं किसी भी थ्रेट के बारे में कि ग्लोबल थ्रेट है, ये सारे थ्रेट जो है ग्लोबल थ्रेट है और इनका रिस्पॉन्स केवल लोकल नहीं हो सकता। मान लेते हैं टेररिज्म एक ग्लोबल थ्रेट है, उसको केवल एक कंट्री तक लिमिट करना है ये सब कुछ करेगी, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसके अलावा ये nineteenth Interpol general assembly meeting है जिसके अंदर भारत के प्राइम मिनिस्टर इसको एड्रेस कर रहे थे और चार दिन तक ये मीटिंग चली है। इसके अलावा ये बताया गया कि जब आ, हम इंटरनेशनल कोऑपरेशन की बात करते हैं तब हमें global cooperation for local welfare, यानी अगर लोकल वेलफेयर पर भी काम करना है तब भी इंटरनेशनल कोऑपरेशन पर हमें फोकस करना पड़ेगा। और आज के टाइम पे एक और जो बड़ा थ्रेट होता है वो है ऑनलाइन थ्रेट। हमने कई बार देखा कि पहले टेररिज्म जनरली ट्रांसनेशनल टेररिज्म होता था, आज के टाइम पे जो टेररिज्म का तरीका है भारत में भी एक तरीके से बड़ी प्रॉब्लम है टेररिज्म को लेकर कि ड्रोन्स का इस्तेमाल टेररिस्ट कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ें, यानी एडवांस टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल ऑनलाइन एक तरीके से एक्टिविटी कर रहे हैं। तो ये और ख़तरनाक मेथड कह सकते हैं कि आप एक तरीके से ऑनलाइन जो सोर्सेज के ज़रिए ऑनलाइन थ्रेट जो है वो और बड़ी प्रॉब्लम है। इनके अलावा आज के टाइम पे आ, क्योंकि ऑनलाइन अगर तरीके से इस्तेमाल होगा तो एक बटन के अंदर ही आप बड़ी से बड़ी सिटी को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन रेडिकलाइजेशन को इंक्रीज़ करना, साइबर थ्रेट को बढ़ना, ये एक बड़ी प्रॉब्लम है पूरी दुनिया के सामने और उसको लेकर इंटरनेशनली एड्रेस करने की रिक्वायरमेंट है। इसी कॉन्टेक्स्ट में बताया गया कि हमें इंटरनेशनल स्ट्रेटजीज़ को डेवलपमेंट करना पड़ेगा ताकि अर्ली डिटेक्शन हो, वार्निंग सिस्टम हो। इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को सिक्योर करना पड़ेगा और क्रिटिकली इंफ्रास्ट्रक्चर को एनहेंस करना टेक्नोल TECHNICAL और टेक्नोलॉजिकल असिस्टेंट के थ्रू और इंटेलिजेंस एक्सचेंज के थ्रू। तो ये आने वाले टाइम में हमारे कुछ इंपॉर्टेंट टास्क होने चाहिए इस पूरे सिनेरियो को लेकर। तो ये जो इंटरपोल की जनरल असेंबली है ये भारत के अंदर हो रही है और एक बड़ा इवेंट है क्योंकि इसमें बहुत सारी कंट्रीज़ के रिप्रेजेंटेटिव शामिल है और उस उसी को भारत के प्राइम मिनिस्टर जो वो एड्रेस कर रहे थे। इसके ठीक नीचे एक ऐसा टॉपिक जो कई बार डिबेटेबल होता है, जब भी आप देखेंगे Hindi के बारे में रिकमेंडेशन होती है। रिसेंट में हुआ क्या है, एक पार्लियामेंट्री पैनल ने रिकमेंडेशन कर दी कि जितने भी सेंट्रल इंस्टीट्यूट है देश के अंदर उसके अंदर Hindi को आप प्रेफरेंस करिए। हालांकि उन्होंने ये भी बोला है कि भाई Hindi के साथ साथ यहाँ पर जो रीजनल लैंग्वेजेज है उनको भी मेजर सोर्स बनाइए। ये ओवरऑल कह सकते हैं कि जहाँ पर Hindi स्पीकिंग स्टेट है वहाँ पर Hindi को प्रेफरेंस दीजिए, जहाँ पर रीजनल लैंग्वेजेज है फॉर एग्जांपल तमिलनाडु में तमिल बोली जाती है तो वहाँ पर तमिल को प्रेफरेंस दीजिए। इसके अलावा ये रिकमेंडेशन करी गई है आ, एक तरीके से चेयरमैन इनको सबमिट करेंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को। अब इस पूरे सिनेरियो में एक तमिलनाडु राज्य जो काफ़ी विरोध करता है, तमिलनाडु जब भी Hindi के बारे में, Hindi इम्पोजिशन के बारे में बात होती है तो वो उसके विरोध, और बहुत पहले से, आज से नहीं 2022 में नहीं, आप देखेंगे हिस्टोरिकली भी तमिलनाडु Hindi लैंग्वेज को लेकर प्रोटेस्ट करने वाले चीफ स्टेट में से एक रहा है और इसी चीज़ को लेकर एक रेजोल्यूशन पास किया गया है। इन्होंने कहा कि हम तो तमिल रेस और कल्चर को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। देखो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, Hindi इम्पोजिशन गलत हो सकती है कि ठीक है आप तमिलनाडु में जाकर ये बोलें कि Hindi में ही आपको बात करनी, वो उस चीज़ के साथ एग्री नहीं हुआ जा सकता। बट ये नहीं है कि भाई आप तमिलनाडु में Hindi को प्रमोट नहीं कर सकते, लैंग्वेज को एनहेंस नहीं कर सकते, इंक्रीज नहीं कर सकते, वो चीज़ें नहीं है। और इसको लेकर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, या आ, इसके अंदर जो वर्ड यूज़ किए गए कि Hindi स्पीकिंग स्टेट में Hindi और रीजनल लैंग्वेजेस के अंदर रीजनल लैंग्वेज को प्रमोट करें। हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट को भी ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा कि ऑफिशियल लैंग्वेज के रूप में स्टेट गवर्नमेंट को बिल्कुल राइट है कि वो Hindi Hindi इंग्लिश या रीजनल लैंग्वेज इनमें से किसी को भी ऑप्ट कर सकती है। इसी चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा इशू है। भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में एट्थ शेड्यूल के अंदर 22 लैंग्वेजेज है और 22 लैंग्वेज इंडियन लैंग्वेज है। कई बार आपके मन में आता है कि इसमें इंग्लिश क्यों नहीं है, तो इंग्लिश इंडियन लैंग्वेज नहीं है इसलिए वो उसके अंदर काउंट नहीं की जाती और एट्थ शेड्यूल में 22 लैंग्वेज इसके अंदर काउंट की जाती है। ठीक है, अब आप लोगों के लिए सवाल है, भारत में आ, के संविधान में जब एट्थ शेड्यूल के बारे में बात करते हैं 22 लैंग्वेज भी होगी, लेकिन स्टार्टिंग में देखेंगे 1947 में या 1950 में आ, जब हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया, फाइनली इनेक्ट किया, तब उस कॉन्टेक्स्ट में हम देखते हैं कि 22 लैंग्वेज नहीं थी, समय समय पर उसमें कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए। तो आप लोगों के लिए सवाल ये है कि भारत में लैंग्वेज इंसर्ट करने के मामले में कि कुछ और लैंग्वेज इंसर्ट करेगी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू, वो कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट रहे हैं और वो कौन-कौन सी लैंग्वेज जो एडिशनली ऐड की गई थी या आफ्टर इंडिपेंडेंस या आफ्टर कॉन्स्टिट्यूशन के इम्प्लीमेंट हो, इम्प्लीमेंटेशन होने के बाद वो लागू की गई थी या एट शेड्यूल के अंदर इंसर्ट करी गई थी, उनके बारे में आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके ठीक नीचे एक इन्फॉर्मेशन दी गई है। यूनाइटेड स्टेट ने हैंड ओवर की है 307 एंटिक आइटम, यानी भारत की कल्चरल या एक तरीके से भारत की हेरिटेज एक तरीके से रिप्रेजेंटेशन होती है, उसको यूएस ने वापस रिटर्न किया है। और कई बार क्या करते हैं, जो चोर होते हैं वो यहाँ पर आप देखेंगे, मान लेते हैं किसी टेंपल से कोई मूर्ति चुरा ले गए, और आ, कई बार क्या होती है मूर्तियाँ गोल्ड की या फिर एक तरीके से एक आ, जो मेटल होती है जिसमें बहुत ही कॉस्टली मेटल होती है, उसके थ्रू वो प्रिपेयर होती है और उसकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पर आप देखेंगे फोर मिलियन डॉलर की अमाउंट है। और इस कॉन्टेक्स्ट में मैं जब यूएस और इंडिया के रिलेशन को ऑब्जर्व कर रहा हूँ तो पिछले कुछ दिनों में कई सारी चीज़ें हुई है। पहले हमने देखा यूएस ने पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन के लिए मॉडर्नाइजेशन को लेकर एक पैकेज अप्रूव किया। उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ उनको यूएस के अंदर बुलाया, उनका बड़ा मान सम्मान किया। इसके बाद यूएस के एक रिप्रेजेंटेटिव ने जो पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसको लेकर कुछ स्टेटमेंट दी, लेकिन जैसे ही इंडिया का प्रेशर बढ़ना शुरू हुआ तो रिवर्स कुछ स्टेटमेंट हुई। जैसे यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन ने कहा कि भाई ये तो एक तरीके से यू पाकिस्तान जो है वो दुनिया का खतरनाक स्टेट में से एक है। उसके बाद फिर एक स्टेटमेंट आती है कि इंडिया तो हमारा क्लोज अलाई है। इसके बाद अब ये जो चीज़ें होती है ये भी आप देखेंगे दो कंट्रीज़ के रिलेशन को इंडिकेशन करती है और उनके रिलेशन में और इंडिया और यूएस के रिलेशन में अप्स एंड डाउन्स का जो फेज़ है ये अपने आप में बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और शायद यूएस इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा है कि उनके लिए पाकिस्तान से कहीं गुना, लाख गुना इंपॉर्टेंट होगा इंडिया। और अगर गलती से भी इंडिया के साथ रिलेशन ख़राब होते हैं, डेफिनेट सी बात है इंडिया पर इम्पैक्ट पड़ेगा, बट यूएस पर स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़्यादा नुकसान पड़ेगा होगा, क्योंकि इंडिया की जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है इंडो पैसिफिक में बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए इंडिया के साथ स्ट्रेटेजिक अलायंस होना या इंडिया की जो लोकेशन है वो अपने आप में बहुत ही यूनिक है, उसको कोई भी कंट्री इग्नोर नहीं कर सकती, चाहे चाइना हो, पाकिस्तान हो, कोई भी दुनिया भर की कंट्री हो। इसके बाद पेज नंबर टू पे हम बात करते हैं तो यहाँ पर दिल्ली गवर्नमेंट का जो एक इनिशिएटिव है कि बायो डीकम्पोजर सॉल्यूशन को एग्रीकल्चर फील्ड्स में एक तरीके से स्प्रे किया जाता है ताकि एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है एक लिमिट तक रहे। बेसिकली स्टबल बर्निंग को लेकर बहुत सेंसिटिव है दिल्ली, और रिसेंट में जैसे जैसे विंटर होती है तो Delhi, Haryana, Punjab, Rajasthan, western UP, in particular area में एक यूनिक सी प्रॉब्लम होती है। एयर क्वालिटी इंडेक्स काफ़ी पुअर हो जाता है और उसकी वजह से दिक्कत क्या होती है कि आप देखेंगे कि आसमान में एक ब्लैक कलर सा या धुआं ही धुआं छा जाता है। और ये सारी चीज़ें क्यों होती है, इसके लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है कि एग्रीकल्चर वेस्ट या स्टबल बर्निंग, या फिर अगर हम देखते हैं जैसे धान निकालने के बाद जो मटेरियल बचता है उसका कहीं ना कहीं उसको आग लगा देना। तो उसके पीछे दो बड़ी वजह मैंने पहले ही बताई थी। पहला, एक तो फार्मर्स के पास खरीफ से रबी जो क्रॉप होते हैं उसमें शिफ्ट करने का टाइम थोड़ा कम होता है। सेकंड जो प्रॉब्लम है, क्योंकि इस जो एग्रीकल्चर वेस्ट या जो धान निकालने के बाद जो वहाँ पर बचता है रेजिड्यू, उसमें सिलिका का कंटेंट बहुत ज़्यादा था, क्योंकि नॉन बासमती राइस सबसे ज़्यादा एक तरीके से लगाए जाते हैं, इसलिए उसका यूज़ जो है वो कैटल फीडिंग के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। और इसी सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए दिल्ली गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है जिसमें एयर क्वालिटी इंडेक्स नॉर्मल रहे, उसको लेकर दिक्कत ना हो, और सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड भी ये चाहता है कि ये ख़राब से ख़राब कैटेगरी के अंदर ना जाए। तो बेसिकली इनका इनिशिएटिव है, पिछले दो तीन सालों से एफर्ट्स कर रहे हैं। उसके आउटकम क्या है उसके बारे में मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन ये डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। इसमें पूसा इंस्टीट्यूट और डी बायो डिकम्पोजर के बारे में बात की जा रही है कि लिक्विड फॉर्मेट में भी अवेलेबल होगा। बेसिकली एग्रीकल्चर वेस्ट पर स्प्रे किया जाता है, उसमें पाँच सात दिन में वो नॉर्मलाइज होता हो जाता है और एक मैन्योर की तरह काम करता है। जब भी आप एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में बात करते हैं तो ये जो छः एक तरीके से पॉइंट्स होते हैं कि किस तरह का एयर क्वालिटी इंडेक्स है, गुड है, सेटिस्फिकेटरी है, मॉडरेट है, पुअर है, वेरी पुअर, सीवर, इस किस कैटेगरी के अंदर ये बेसिकली आता है। अब सेकंड क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, जब हम बात कर रहे हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में, तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में एट पोल्यूटेंट, आठ ऐसे प्रदूषक होते हैं जिसकी बेसिस पर एयर क्वालिटी इंडेक्स को ऑब्जर्व किया जाता है, एनालिसिस किया जाता है। वो एट पोल्यूटेंट कौन कौन से हैं, ये आपके लिए सेकंड क्वेश्चन है। इसके बाद पेज नंबर छः पे अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर मेंशन किया गया है कि जब जापान ने ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के लिए निहोनसू, जो कि एक अल्कोहलिक बेवरेज है, उसको लेकर अप्लाई किया है। चेन्नई जो हेडक्वार्टर है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन बेसिकली क्या होता है, डब्ल्यूटीओ के अंदर, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्रोविजन है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के, और उसी में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स एक बहुत बड़ा एक तरीके से चीज़ें या एक तरीके से हम देखते हैं किसी भी चीज़ को स्पेसिफाई करना, उसको रिवॉर्ड करना, इसमें कई सारी चीज़ें आती है। पेटेंट हो गया, कॉपीराइट हो गया, ट्रेड सीक्रेट हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, इसके अलावा ज्योग्राफिकल इंडिकेशन भी उसी का पार्ट है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को लेकर UPSC ने आई थिंक दो से तीन सवाल डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पूछे हैं। इसी कॉन्टेक्स्ट में ये बड़ा यूनिक सा है कि पहली बार इंडिया के अंदर, क्योंकि इंडिया के अंदर अप्लाई किया गया है जापानीज निहोनसू के बारे में कि इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दी जाए। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का मतलब होता है पर्टिकुलर एरिया में कोई अगर कल, कल्चरल पर्सपेक्टिव से जैसे कोई हैंडीक्राफ्ट हो गया या कोई बेवरेजेज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, खाने पीने की चीज़ें हो सकती है, राइस की वैरायटी हो सकती है या कोई भी वेजिटेबल की वैरायटी हो सकती है जो पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में आपको देखने को मिलता है, ताकि उसको एक रिकग्निशन मिले और इंटरनेशनली उसको मान्यता मिले। इस कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री चेन्नई के अंदर ये फाइल किया है और इसके अंदर ये डिटेल बताया कि कैसे तैयार होती है। इसके अंदर तीन इंपॉर्टेंट मटेरियल होते हैं, राइस, कोजिकिन, एक फंगल स्पोर होता है और वाटर। इसके बेसिस पर ये तैयार की जाती है। इसके बारे में जानकारी जो है वो दी गई है, राइट। इसके अलावा यहाँ पर एक और स्टडी आती है जो बेसिकली ग्रेजिंग एनिमल्स के बारे में बताया जाता है कि जो ग्रेजिंग एनिमल होते हैं ये कार्बन स्टेबिलिटी के लिए एक इम्पोर्टेंट काम करते हैं, सो, सॉरी सोइल कार्बन स्टेबिलिटी के लिए काम करते हैं। इस तरह की जानकारी जो है वो दी गई है और long term soil carbon stability को लेकर काम करते हैं। सोलह साल की लंबी स्टडी ये हुई है, खासकर हिमालयन एरिया में, जैसे याक और आईबैक्स, इनके बारे में बताया गया कि ये सोइल कार्बन के मामले में एक स्टेबलाइजेशन करने में एक इम्पोर्टेंट रोल या क्रूशियल रोल को ये अदा करते हैं, उसके बारे में ये निभाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इस तरह की छोटी छोटी स्टडी ये हमारे लिए प्रीलिम्स में दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद आगे जाएंगे, यहाँ पर टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का जो पेज नंबर टेन पे पेज है, इसके बारे में हम ऑलरेडी भी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन फिर रिपीट कर रहा हूँ। गाम्बिया एक कंट्री कंटिन्यू न्यूज़ में है और उसके पीछे एक बड़ी वजह है कफ सिरप का होना। रीजन क्या है, गाम्बिया के अंदर जो आप देखेंगे वेस्टर्न अफ्रीका में, जैसे मान लेते हैं वेस्टर्न अफ्रीका है, इसमें सेनेगल कंट्री इसके तीन तरफ नज़र आएगी और एक तरफ अटलांटिक सी नज़र आएगा। गाम्बिया के अंदर बड़ी संख्या में चाइल्ड डेथ हुई है, इसमें अप्रोक्सीमेटली सत्तर के आसपास बच्चों की डेथ हो चुकी है और इसका एक बड़ा रीज़न है कफ सिरप, राइट। अब इस पूरे सिनेरियो में इंडिया काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से न्यूज़ में है। रीज़न क्या है, दो वजह है। पहली बात, जो रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग गाम्बिया के जो मिनिस्टर ने और गाम्बिया के जो हेल्थ सर्विसेज, उन्होंने कहा कि भाई इसके अंदर जैसे ही बच्चों ने ये कंज्यूम किया कफ सिरप को, उसकी वजह से उनको प्रॉब्लम होने लगी और एक्यूट किडनी फेलियर हुआ, जिसमें हमने पढ़ा कि दो केमिकल्स जो है वो उसकी कंटेमिनेटेड थे, जिसकी वजह से एक्यूट किडनी फेलियर हुआ। और ये कुछ नेम बताए गए कि ये इस्तेमाल किए गए। दिक्कत क्या है, डब्ल्यू एच ओ की तरफ से एक तरीके से अलर्ट किया गया कि इनके अंदर सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट जो है वो इस्तेमाल किए गए, आ, एक तरीके से एथिलीन की जो क्वालिटी कंटेमिनेशन है वो देखने को मिला। और उसी कॉन्टेक्स्ट में मैं ये जो सारे के सारे प्रोडक्ट है ये लिस्टेड है मेडन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड हरियाणा के अंदर, और इसलिए भारत सरकार के लिए बहुत ही सीरियस इश्यू है। रीज़न एक तो आ, बच्चों का मामला बड़ा सेंसिटिव होता है, सेकंड इंडिया में कंसिडर किया जाता है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को दुनिया की बेस्ट फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, और माना जाता है कि चीपर रेट पर एज़ कंपेयर टू वर्ल्ड जैसे यूएस और जैसी कंट्रियों में। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो भारत के अंदर अगर इसकी वजह से, क्योंकि इंडिया की इमेज पर भी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, इंडिया के रेगुलेटर पर भी जो फार्मा इंडस्ट्री के रेगुलेटर है उसको नज़र रखते हैं, उसको किसी भी ड्रग्स को एक तरीके से अप्रूव करते हैं, उनके ऊपर भी कई सारे क्वेश्चन मार्क्स होते हैं। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही सेंसिटिव सा टॉपिक है। गाम्बिया इस टाइम पे न्यूज़ में है, मे बी इस तरह के ज्योग्राफिकल क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद पेज नंबर 12 पे अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर दो तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किए गए जिसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं कि पूरा का पूरा ये सिनेरियो क्या है, राइट। आ, सबसे पहले बात करते हैं लॉ मिनिस्टर साहब ने जजेस की अपॉइंटमेंट को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बोली है। पहली बात तो बताया गया कि ये गवर्नमेंट की जॉब है जजेस को अपॉइंट करना। और जनरली क्या होता है, जैसे रिकमेंडेशन दी जाती है कोलिजियम सिस्टम के द्वारा। कोलिजियम का मतलब होता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चार सीनियर मोस्ट जज, वो रिकमेंडेशन करते हैं गवर्नमेंट को कि भाई इनको अपॉइंट करना, और फाइनली अपॉइंटमेंट का जो प्रोसीजर है वो कंप्लीट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, ठीक है। यानी गवर्नमेंट जो है वो मीडिएट की तरह काम करता है। और यहाँ पर यह बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट ने कंसल्टेशन वर्ड को कंकरेंस के अंदर चेंज कर दिया। दोनों में डिफरेंस क्या है? कंसल्टेशन का मतलब क्या है, किसी से आप एडवाइस कर रहे हैं, ठीक है। कंकरेंस का मतलब है एडवाइस नहीं कर रहे, आपको सहमत होना पड़ेगा। ये थोड़ा सा आपको एडवांस लगेगा। एक तो होता है कि आप किसी चीज़ पर कंसल्टेशन कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। एक होता है कंकरेंस, आपको डायरेक्शन दिया गया कि भाई आपको इसमें एग्री होना पड़ेगा। और आज के टाइम पे जुडिशरी को कंट्रोल करने का कोई मैकेनिज्म नहीं है, तो इसको लेकर कई बार क्वेश्चन भी उठते हैं कि क्या जुडिशरी में भी चेक एंड बैलेंस होना चाहिए कि भाई इनके अपॉइंटमेंट के प्रोसीजर को लेकर भी प्रॉपर एनालिसिस होना चाहिए। 1993 और बहुत सारे केसेज आए सुप्रीम कोर्ट में और कोलिजियम सिस्टम जो डेवलप हो गया। 1998 में प्रॉपर कोलिजियम सिस्टम में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, चार सीनियर मोस्ट जज, इनका एक पैनल बना जो रिकमेंडेशन करते हैं। और इसमें यही डिस्कस होता है कि पॉलिटिक्स में तो बहुत ज़्यादा डिस्कस होती है कि भाई आ, किसी भी इश्यूज़ को लेकर लीडर्स के अंदर एक तरीके से आ, भाई भतीजावाद हो सकता है। क्या जुडिशरी के अंदर भी इस तरह की पॉसिबिलिटी है कि एक ग्रुपिज्म हो या पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो जाए जुडिशरियल अपॉइंटमेंट में? बहुत सारे क्वेश्चन हैं और कई बार इन टॉपिक पर, क्योंकि ये सेंसिटिव टॉपिक है, ये डेफिनेटली डिबेट होना चाहिए कि क्या इस तरह की पॉसिबिलिटी है और अगर पॉसिबिलिटी तो उसको रिड्यूस कैसे करेंगे, ये अपने आप में सवाल है। इसके बाद सेकंड, इसी पेज पे अगर आप देखेंगे इसके ठीक राइट हैंड साइड में एक टॉपिक डिस्कस किया गया यूनिवर्सल सिविल कोड के बारे में। यूनिवर्सल सिविल कोड का मतलब क्या है, आर्टिकल 44 में एक रिकमेंडेशन है एक तरीके से, क्योंकि वो directive principle of state policy के अंदर आता है कि जैसे क्रिमिनल एक्ट के लिए चाहे आप किसी भी रिलीजन किसी फेथ से आप बिलोंग करते हो, आपके अगेंस्ट जो है वो इक्विवेलेंट लॉ के थ्रू डील किया जाएगा। इसी कॉन्टेक्स्ट में क्या सिविल कोड में भी यूनिवर्सलाइजेशन होना चाहिए कि आपका रिलीजन कोई भी हो, आपका फेथ कम्युनिटी कोई भी हो, आप एक ही सिविल कोड के थ्रू एक तरीके से डील किए जाएंगे, चाहे वो मैरिज हो या प्रॉपर्टी हो या फिर एक तरीके से आप जितने भी सिविल केसेस हो सकते हैं, जैसे आ, एक तरीके से डिवोर्स हो, मैरिज हो, जितने भी चीज़ें आती हैं उन सब चीज़ों को लेकर ये बेसिकली यूनिवर्सल सिविल कोड को लेकर डिबेट पहले भी रही और अभी भी आप देखने को मिलेगी। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में, अ, सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पिटिशन फाइल करेगी और इसके अंदर ये बताया गया कि आप सरकार को डायरेक्शन दीजिए कि एक तरीके से, अ, यूनिवर्सल सिविल कोड लागू किया जाए। सरकार इस पूरे सिनेरियो में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें बोल रही है। पहली बात तो ये है कि आर्टिकल 44 जो, अ, डिस्कस करता है कि हम हमारे देश में, अ, डाइवर्स रिलीजन, सोशल रिलेशन और पर्सनल लॉ, इन सब के बीच, अ, में कैसे मेंटेन करना है यूनिवर्सल सिविल कोड को। दूसरा, ये जो कानून बनाने की जिम्मेदारी है ना, ये सरकार के पास है, कोर्ट इसमें डायरेक्शन नहीं दे सकता। और तीसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि पहली बात तो ये है कि जब भी इस तरह के टॉपिक के बारे में काम होगा, इम्प्लीमेंटेशन होने को होगा, तो उससे पहले डेफिनेट सी बात है एक इन डेप्थ स्टडी होगी जिसमें, अ, जितने भी पर्सनल लॉज होते हैं, यानी अलग-अलग रिलीजन के जो पर्सनल लॉज बोर्ड होते हैं, जैसे मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड है, इन सब के डिफरेंट कम्युनिटीज़, अ, को लेकर भी स्टडीज़ की जाएगी। और ट्वेंटी फर्स्ट लॉ कमीशन ने रिकमेंडेशन भी करी है, एक तरीके से जो कंसल्टेशन के बारे में डिस्कस, डिस्कस भी किया गया है कि रिफॉर्म ऑफ फैमिली लॉ और इसके बारे में डिस्कस किया गया। आने वाले टाइम में जब कॉमन सिविल कोड के बारे में डिस्कस करते हैं, directive principle of state policy के बारे में डिस्कस करते हैं, तो इसमें ये बताया गया कि creates an obligation upon the state to endeavour, uh, to secure for citizen a uniform civil code. Uh, basically article 44 में एक रिकमेंडेशन करेगी कि स्टेट इसके लिए काम कर सकता है, बट क्योंकि आर्टिकल 44 आता है directive principle of state policy में, आर्टिकल 36 से लेकर 51 तक, तो इस कॉन्टेक्स्ट में ये कई सारे, अ, इसमें इश्यूज भी है और बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक ये भी, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा डिबेट, बहुत ज़्यादा डिस्कशन करने की रिक्वायरमेंट है। ये भी फोर्सफुली आप इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर सकते, फिर वही प्रोटेस्ट, बहुत सारी चीज़ें होगी। तो इसको लेकर ज़रूरी है कि भाई, आ, प्रॉपर कंसल्टेशन हो, अलग-अलग, अ, कम्युनिटीज़ के साथ डिस्कशन हो और उसके बाद जो भी स्टेप लेना हो वो लिया जाए। इसके बाद मिनिस्ट्री ने कहा कि इंडिया में सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक जो है इंश्राइन किया गया था, आ, प्रेम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में, बाद में 42 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू हम देख लेंगे कि सॉरी ये सेकुलर वर्ड भी यूज़ नहीं किया गया था। आ, 44 के अंदर ये मेंशन किया गया कि इन पे काम करना है और उसको लेकर हम डिस्कस करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर डिस्कस किया गया इंडिया और फ्रांस के बायलैटरल रिलेशन के बारे में। अगले साल फ्रांस के प्रेसिडेंट जो है एमनुअल मैक्रोन वो इंडिया के अंदर आ सकते हैं, इस तरह की कन्फ्रेंस, अ, डिस्कशन हुआ है। और यहाँ पर मेन एजेंडा होगा न्यूक्लियर पावर को लेकर। महाराष्ट्र के जेतपुर के अंदर न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट में फ्रेंच असिस्टेंट आपको देखने को मिलेगा और बहुत सारे इशू जो होते हैं जैसे TECHNICAL, फाइनेंशियल या सिविल न्यूक्लियर लाइबिलिटी को लेकर इशू, उन सबको सॉर्ट आउट करने पर भी काम किया जाएगा। इस तरह की जानकारी जो वो दी गई है और उसी के बारे में जनरली यहाँ पर डिस्कस किया गया कि भाई छः न्यूक्लियर पावर रिएक्टर्स होंगे 1650 मेगावाट का एक। और ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ये बताया गया कि लगभग 10,000 के आसपास न्यूक्लियर कैपेसिटी हमारी डेवलप हो जाएगी। 2008 में हमने एग्रीमेंट साइन किया था फ्रांस के साथ, तो उस कॉन्टेक्स्ट में आने वाले टाइम में, क्योंकि इंडिया और फ्रांस के रिलेशन बहुत अच्छे टर्म्स में है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन ये ज़रूरी है कि जो इश्यूज है उन सबको सॉर्ट आउट किया जाए ताकि इंडिया और फ्रांस के बायलैटरल रिलेशन खासकर DEFENCE सेक्टर में एक इंपॉर्टेंट और लीडिंग रोल प्ले करे। भारत के लिए फ्रांस इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि भारत भी चाहता है कि DEFENCE के मामले में दो चीज़ें हों। पहला तो इंडिया बहुत ज़्यादा डिपेंड ना हो रशिया पर, सेकंड जो है वो इंडिया लगातार फोकस कर रहा है सेल्फ रिलायंट DEFENCE सेक्टर या कोई भी सेक्टर उन सब में। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पेज नंबर तेरह पर, पेज नंबर तेरह पे डिस्कस किया गया सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड में A K two zero three assault rifle production के बारे में, और इंडिया और रशिया का एक जॉइंट इनिशिएटिव है कि भारत के अंदर A K two zero three assault rifle जो उनका प्रोडक्शन किया जाएगा उत्तर प्रदेश के कोरवा के अंदर, राइट। इसी कोरवा अमेठी डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट है या एरिया मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, लेकिन अमेठी के अंदर पड़ेगा इतना श्योर है, राइट। आ, देखो इसके अंदर क्या हो रहा है, ए के टू जीरो थ्री जो राइफल है इसमें एक तो हंड्रेड परसेंट लोकलाइजेशन किया जाएगा, इंडिया के अंदर ही प्रोडक्शन किया जाएगा। छः पॉइंट वन लाख ये जो राइफल्स है वो प्रोडक्शन किया जाएगा, पाँच हज़ार करोड़ रुपए का एग्रीमेंट है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत की बहुत सारी सिक्योरिटी फोर्सेज जो है इंसास राइफल का इस्तेमाल करती है, उसको ये रिप्लेसमेंट करने के बारे में कंसल्टेशन है। मे बी मैं थोड़ा सा इनकरेक्ट हो सकता हूँ, बट जहाँ तक मुझे पता चला इसको इंसास राइफल को ये रिप्लेसमेंट करेगा। इसके अलावा भारत के साथ कंसल्टेशन करने को लेकर या टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करने को लेकर definitely Russia important role play करेगा। और इंडिया के DEFENCE इक्विपमेंट के इंपोर्ट की अगर हम बात करते हैं तो रशिया उसमें लीडिंग कंट्री है। एग्जैक्ट नहीं पता लेकिन अप्रोक्सीमेटली sixty to sixty five percent defence equipment जो है हम लोग रशिया से परचेज करते हैं। और रिसेंट में आपको पता भी होगा जब भारत के फॉरेन मिनिस्टर जो है ऑस्ट्रेलिया में गए थे तब उनसे सवाल पूछा गया था कि भाई आप रशिया के अगेंस्ट सैंक्शन में शामिल क्यों नहीं होते, तब उन्होंने कहा था कि जब वॉर हुआ था ना नाइनटीन सेवेंटी वन का या उसके बाद, तो रशिया वो कंट्री थी जिन्होंने हमें वेपन प्रोवाइड किए थे सही समय पर, आप वो थे जो पीछे हट गए थे। तो रशिया के साथ हमारे रिलेशन जो है वो केवल पॉलिटिकल DEFENCE के पर्सपेक्टिव से नहीं, इमोशनली भी आ, हमारे एक तरीके से रिलेशन है रशिया के साथ। इसके बाद यहाँ पर आ, आप सबको पता है गुजरात के गांधीनगर सिटी के अंदर DEFENCE एक्सपो को आ, स्टार्ट कर दिया गया है और उसके अंदर भारत के जितने भी DEFENCE इक्विपमेंट हैं उनको प्रेजेंट किया जाता है।
यहाँ पर भारत के DEFENCE मिनिस्टर साहब ने कहा कि हम एक हायरार्कियल, अ, वर्ल्ड के अंदर बिलीव नहीं करते जिसमें एक कंट्री सोचती है कि दुनिया की सभी कंट्री सुपीरियर है। इसके अलावा हम अफ्रीकन नेशन के साथ पार्टनर की भूमिका में रहना चाहते हैं, उनकी मिलिट्री रिक्वायरमेंट कंप्लीट करना चाहते हैं और उनकी जो ट्रेनिंग को लेकर रिक्वायरमेंट है वो भी कंप्लीट करना चाहते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे DEFENCE एक्सपो के अंदर स्लिक चॉपर के को शो किया गया है जो कि 2022 के गांधीनगर DEFENCE एक्सपो में प्रेजेंट किया गया लाइट कम्बैट हेलीकॉप्टर्स है। और भारत के DEFENCE इक्विपमेंट खासकर तेजस की बहुत ज़्यादा चर्चा पूरी दुनिया में है, अर्जेंटीना से लेकर ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया से लेकर पूरी दुनिया में कि तेजस को कहीं ना कहीं प्रोक्योरमेंट किया जाए, खरीदा जाए भारत से। और इवन फिलीपींस, फिलीपींस या साउथ ईस्ट एशिया की कई सारी कंट्री में भी डिस्कस है। लेकिन तेजस के साथ प्रॉब्लम ये है कि इसका प्रोडक्शन जो है वो बहुत लिमिटेड हो रहा है, प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा एक्सपेंड नहीं हो रहा है, जो कि इंडिया को उसको लेकर प्रोडक्शन के बूस्टअप करने पर काम करना पड़ेगा। इसको लेकर, अ, यहाँ पर बताया गया कि इंडिया अफ्रीका DEFENCE डायलॉग भी हुआ और इसमें, अ, भारत ये बिलीव करता है कि जितने भी रिलेशन होंगे इन कंट्री के साथ उनकी सोवरेन इक्वलिटी होगी, म्यूचुअल रिस्पेक्ट होगी, इनके साथ हम काम करेंगे और उसी को लेकर हमारा मेन फोकस जो है वो रहने वाला है। अफ्रीकन कंट्रीज़ के साथ हमारा कोऑर्डिनेशन के साथ रिलेशन होगा, इसके ऊपर हम फोकस करेंगे। इसी तरीके से यूके और इंडिया, यूनाइटेड किंगडम और इंडिया ने एक तरीके से enhance DEFENCE cooperation group establishment किया ताकि DEFENCE को लेकर जो रिलेशन है उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया जा सके और आने वाले टाइम में इंडिया और यूके के रिलेशन DEFENCE पर्सपेक्टिव से भी इम्प्रूवमेंट हो, इनके बारे में भी काम होगा। देखो, बड़ा इंटरेस्टिंग सी चीज़ें चल रही है DEFENCE के मामले में भी। इंडिया, आ, के जो रिलेशन है, आ, खासकर यूके के साथ, रिलेशन में यूके और इंडिया के रिलेशन में कुछ इश्यूज हुए, लेकिन अलग-अलग कंट्रीज़ के साथ हमारे एक सब्जेक्ट पे डि-, अ, डिस्प्यूट हो सकता है, बट सेकंड सब्जेक्ट पर हो सकता है कि वो सहमति हो। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसमें एक छोटी सी न्यूज़ कवर करी गई है जो कि इम्पोर्टेंट हो सकती है, क्योंकि रिसेंट में हमने देखा कि, आ, हमने नामीबिया से, नामीबिया अभी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी क्योंकि उसने श्रीलंका को हराया था वर्ल्ड कप में, नामीबिया से हमने कोनो नेशनल पार्क के अंदर, आ, बेसिकली चीता को रीलोकेशन किया है। तो इसमें अब एक और स्पीसीज़ के बारे में डिस्कस किया जा रहा है, जिराफ। जिराफ के बारे में बताया गया कि क्या ये स्पीसीज़ अफ्रीका से लाया गया था और क्या ये स्पीसीज़ एंडेंजर्ड या क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर है, इसको लेकर एक स्टडी की जा रही है और साइंटिफिक पर्सपेक्टिव में ऑब्जर्व किया जा रहा है ताकि एक तो, आ, ब्रीड मिक्स ना हो और इसके अलावा इनको प्रिजर्व किया जा सके, इस तरह के बारे में डिस्कस किया गया। इसलिए बोला गया कि माइटोकॉन्ड्रियल, अ, जीन स्टडीज़ के बारे में हो रही है, उसी पर ज़्यादातर फोकस किया जा रहा है। इसके बाद।
वर्ल्ड अफेयर की अगर हम बात करते हैं, दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है, तो सबसे पहले बताया गया कि, आ, पेज नंबर 15 पे लेफ्ट हैंड साइड देखेंगे, जैसे यहाँ पर अफगानिस्तान न्यूज़ में रहता है किस लिए कि जहाँ पर भी वुमेन एजुकेशन को रिस्ट्रिक्ट कर पाए, महिलाओं को एजुकेशन से हम रोक पाए, उस पर काम करेंगे। रिसेंट में वहाँ की यूनिवर्सिटी ने डिसीजन लिया कि भाई, आ, जो स्टूडेंट्स है रूल के नाम पर उनको बाहर निकाल दिया जाए, ये अपने आप में दिक्कत क्रिएट करता है। इसके ठीक राइट हैंड साइड में एक फोटोग्राफ दिखाई गई है। इस फोटोग्राफ में डिस्कस किया गया है इथोपिया और इरिटेरिया की जो फोर्सेज है उन्होंने टिग्रियन रीजन का एक बड़ा हिस्सा जो कैप्चर कर लिया है। इस तरह की स्टेटमेंट, ये फेस, ये फोटोग्राफ बताते हैं कि कितना ज़्यादा ये, आ, इशू है और अप्रोक्सीमेटली इस सिटी के अंदर, आ, 1 लाख के आसपास फोर्स रहती है। मैं अभी सूडान ट्रिब्यून करके एक Newspaper देख रहा था जो अफ्रीकन कंट्री है, और उसमें देखो मेंशन किया गया है कि पूरा का पूरा सिनेरियो क्या है। मैं पूरा का पूरा आपको चीज़ें बताता हूँ। देखो इथोपिया और इरिटेरिया, ये जो टिग्रे रीजन, ये छोटा सा रीजन है, ये, अ, बेसिकली सरकार के थोड़ा अगेंस्ट रहता है। कई बार इनके साथ एग्रीमेंट भी हो जाता है इथोपिया का, हालांकि पार्टी इथोपिया का है, लेकिन इसमें प्रेजेंस जो है दोनों की फोर्सेज की है और इस वजह से इस पर्टिकुलर एरिया में जो, अ, लोग रहते हैं अप्रोक्सीमेटली 1 लाख, उनका कहीं ना कहीं कंसर्न है। और इस पूरे रीजन में आप देखेंगे कि डिस्प्यूटेड या कन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा आपको नज़र आता है। ये खासकर इस गवर्नमेंट के अगेंस्ट आपको देखने को मिलेगा। हालांकि इरिटेरिया के बिल्कुल साउथ में तो पॉसिबिलिटी है कि वो भी कुछ एरिया को कैप्चर करने के बारे में काम करते हैं और वो ऐसा चीज़ें हो भी रही है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं, इसके ठीक नीचे एक न्यूज़ डिस्कस करी गई है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जो मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फंडिंग को लेकर नज़र रखता है और इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इसके अंदर पाकिस्तान 2018 से ग्रे लिस्ट के अंदर, ग्रे लिस्ट का मतलब होता है जुडिक्शन अंडर इंक्रीज मॉनिटरिंग, क्योंकि, अ, ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट ये वर्ड यूज़ नहीं किया जाता ऑफिशियली। इसके अलावा, अ, ग्रे लिस्ट में होने से दिक्कत क्या आती है कि भाई फ-, जो भी, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर भी इकोनॉमिक क्राइसिस है, अभी फ्लड की वजह से काफ़ी दिक्कत हो रही है, दूसरा फंडिंग को लेकर भी इश्यूज है। और जब आप देखते हैं कि जब आप ग्रे लिस्ट के अंदर होते हैं तब फाइनेंशियल सैंक्शन की, अ, की पॉसिबिलिटी रहती है या इंटरनेशनल लोन जल्दी से नहीं मिलता, तो ये दिक्कत होती है। तो पॉसिबिलिटी है कि आने वाले टाइम में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में जो पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में है उसको, अ, उससे हटा दिया जाए और एक तरीके से ये पाकिस्तान के लिए, अ, बड़ी अचीवमेंट होगी, क्योंकि पाकिस्तान ने काफ़ी हद तक सेटिस्फाई कर दिया। उसका एक बड़ा रीज़न है यूएस के साथ इनके रिलेशन थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हुए, जिसकी वजह से पाकिस्तान आने वाले टाइम में ग्रे लिस्ट से अपने आप को बाहर निकाल सकता है। इसके बाद इसके ठीक यहाँ पर बिल्कुल साउथ में देखेंगे इस पेज में एक अवार्ड के बारे में डिस्कस किया गया है, बुकर प्राइज़ के बारे में, और ये अवार्ड इन्होंने जीता। यहाँ पर, अ, श्रीलंका के ऑथर है सिहान करुण, अ, तिलाका करके, और 2022 का बुकर प्राइज़ दिया गया। UPSC में सवाल नहीं आएगा बट दूसरे एग्जामिनेशन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा इनको ये दिया गया सेवन मूल्स ऑफ माली अलामिडा को लेकर, जो बहुत सारी चीज़ें डिफाइन करता है, डिस्क्राइब करता है। देखो UPSC में जो सवाल होते हैं ना, उसका बहुत ही स्पेसिफिक एरिया है। फॉर एग्जांपल स्पोर्ट्स के अगर सवाल हुए, जैसे 2021 में आई थिंक सवाल हुआ था, तो वो यूनिक थे क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था। फॉर एग्जांपल आईसीसी के अंदर टेस्ट चैंपियनशिप पहली बार हो रही थी, सवाल पूछा गया। सेकेंड अगर हम बात करते हैं एथलेटिक्स में इंडिया का पहला गोल्ड आया था, तो सवाल इसलिए ओलंपिक को लेकर पूछा गया। तो UPSC में जो स्पोर्ट्स को लेकर, अवार्ड्स को लेकर जो सवाल पूछे जाते हैं वो बहुत ही स्पेसिफिक होते हैं और यूनिक अवार्ड पर जो पहली बार हो रहे हैं, 15-20 साल में पहली बार ऐसी चीज़ें हुई, उनके बारे में ज़्यादातर फोकस करते हैं। हर साल जो अवार्ड दिए जाते हैं उनके बारे में पॉसिबिलिटी थोड़ी सी कम होती है, राइट। इसके बाद यहाँ पर पेज नंबर 16 पे अगर हम बात करते हैं बिजनेस सेक्शन या इकोनॉमी का जो पेज है, इसमें एक ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया गया है, वो है RBI के बारे में कि RBI 2013 का जो ट्रैक है कि फॉरेक्स रिजर्व को रिस्टोर करने का जो तरीका था वो इस टाइम शायद काम न करे। 2013 में बेसिकली क्या हुआ था उसके बारे में पढ़ेंगे और उससे पहले स्टोरी आप समझ लीजिए। इस टाइम पे भारत के सामने एक बड़ी प्रॉब्लम है, वो है फॉरेक्स रिजर्व का 100 बिलियन डॉलर से भी, 110 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का कम हो जाना। 642 बिलियन डॉलर से हम लोग आज जो है 525 या 530 के आसपास पहुंच चुके हैं, जो कि हमारे लिए बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा हमारी करेंसी की वैल्यू गिर रही, वो सबको पता है, करंट अकाउंट डेफिसिट भी प्रॉब्लम है, इंपोर्ट बिल बढ़ रहा है, वो सारी चीज़ें तो है ही। लेकिन इसमें बताया गया कि जो 2013 में तरीका अपनाया था वो था एक तरीके से इस अकाउंट पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया था, foreign currency non resident, right. ये मतलब क्या होता है, मैं जब इसके बारे में H D F C bank की मैं वेबसाइट देख रहा था, उसने बताया कि एफ सी एन आर का मतलब होता है foreign currency non resident account. इसका मतलब ये होता है कि अगर आप एन आर आई है, नॉन रेजिडेंट इंडियन है, जैसे आप भारतीय नागरिक हैं लेकिन आप रहते नहीं हैं, आप काम करते किसी दूसरी कंट्री में, तो आप फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट मेंटेन करना इंडिया में, तो आप क्या करेंगे कि आप फॉरेन करेंसी के अंदर ही अपने अकाउंट को या पैसे को जमा करें, जिसमें यूएस डॉलर है, पाउंड स्टर्लिंग जो यूके करेंसी है, euro, Japanese yen, Australian dollar और या कैनेडियन डॉलर, आप इनमें से किसी में सेव कर सकते हैं। इससे मार्केट का जो रेट होता है, एक्सचेंज का जो फ्लक्चुएशन होते हैं, जैसे इंडियन करेंसी की वैल्यू अप डाउन होती रहती है, इस तरह की चीज़ें उससे आप बच सकते हैं। रिस्क फ्री रिटर्न के बारे में होता है। तो ये 2013 में एक तरीका काम किया था, लेकिन आज के टाइम पे सिचुएशन थोड़ा डिफरेंट है, उसी के बारे में जो है बात की जा रही है। अब आप लोगों के लिए सवाल ये है, और क्योंकि बार बार फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व या फॉरेक्स रिजर्व के बारे में डिस्कस हो रहा है, तो सवाल ये कि फॉरेक्स रिजर्व के अंदर क्यों कौन कौन सी चार इंपॉर्टेंट कंपोनेंट को या पैरामीटर को इस्तेमाल किया जाता है, ये आपके लिए सवाल है। और UPSC में भी हो सकता है, जिस तरीके से इकोनॉमी के 18 से 20 सवाल 2022 में पूछे गए थे, तो सवाल होंगे और उस सवाल में बहुत डेप्थ में भी सवाल हो सकते हैं। जैसे आईएमएफ के बारे में इन डेप्थ बहुत सारे सवाल पूछे गए, जी ट्वेंटी के बारे में कॉमन फ्रेमवर्क के बारे में सवाल पूछा गया। तो इन सब चीज़ों पर हमें फोकस करना पड़ेगा, स्ट्रेंथन करना पड़ेगा ताकि ओवरऑल चीज़ों को रिजोल्व कर पाए। तो फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।